अक्सर लोगों के मन में सवाल आता है कि आखिर सच्चा धर्म है क्या और अक्सर कम उम्र के बच्चे या मैं कहूं कि सेकेंडरी हायर सेकेंडरी से पहले के बच्चे इस बात को लेकर के कनफ्यूज भी रहते हैं कि आखिर सच्चा धर्म है क्या और हम सब बच्चों को पढ़ उसका मर्म अच्छे से समस्पाएंगे तो हलो बच्चों आज मैं चैप्टर नंबर 17 के साथ में आपके पास में मौजूद हूँ जिसका नाम है सच्चा धर्म और यह चैप्टर नंबर 17 है विवेका नंजी की किताब का जिसका नाम है जिसका नाम है सफलता के सोपान तो चैप्टर शुरू करते हैं धर्म का आर्थ है उस ब्रह्मत्य की अभिवक्ति जो सब मनुस्यों में पहले से ही विद्वान है मेरे अंदर भी तुम्हारे अंदर भी पवित्र और निश्वार्थी बनने की कोशिस करो सारा धर्म इसी में है मैं उस भगवान या धर्म पर विश्वास नहीं करता जो न विध्वाओं के आंसु पोच सकता है और न जो अनाथों के मुह में एक टुकड़ा रोटी ही पहुँचा सकता है किसी धर्म किसी ध्धान्त कितने ही उद्यात एवं उसका गर्षन कितना ही सुगठित क्यों नहो जब तक हुआ कुछ ग्रंतों और मतों तक ही पड़िमित है मैं उसे नहीं मानता तो विवेका निंजी का कहना है कि धर्म का आखरी लक्ष लोगों का मनुस्यों का इंसानों की भलाई में होना चाहिए उनकी जीवित रहने में होना चाहिए वो कहते हैं कि बच्चों तुम्हारे लिए नीती पड़ायंता तथा साहस को छोड़ करके कोई दूसरा धर्म नहीं तो स्टूडेंस ये क्लियर हो गया न कि बच्चों के लिए और स्टूडेंस के लिए धर्म का क्या मतलब है उनके लिए धर्म का मतलब है साहसी होना और न कायरता पाप और सदाचारन तथा दुरवलता तुम में एकदम नहीं रहने चाहिए क्योंकि ये चीजें अधर्म हैं बाकी आवस्यक वस्तुमें अपने आप आकर उपस्तित हो जाएंगी अगर तुम्हारे अंदर में और सदाचारन दुरवलता की भावना नहीं होगी मानव मातर के लिए सनेह और दया ही सच्ची धार्मिका की परक है तो अगर कोई आदमी धार्मिक है या नहीं इसकी जांच करनी हो तो हमें देखना होगा कि उसमें दुनिया के बाकी मनुस्यों के लिए सनेह या दया की भावना है की नहीं है तो इसका मतलब वो धार्मिक होने में ना गय हो फिर भी तुम पुनिता को प्राप्त कर लोगे जिससे बल मिलता है उसी का नुशरन करना चाहिए अन्यता विशियों में जैसा है धर्म में भी ठीक वैसा ही है जो तुम्हें दुर्वल बनाता है वह समूल क्याज्य है रहस्य स्त्रीहा मानव मस्तिस को दुर्व के बारे में कभी भी जगडा मत करो धर्म समंधी सभी जगडा फसादों में केवल यह प्रकट होता है कि आधियत्मिक्ता है की नहीं है धार्मिक जगडे सदा खोखली बातों के लिए होते हैं जब पवित्रता नहीं रहती तब आध्यात्मिक्ता विदा हो जाती है और आत् परवास्तों में सुभ एवं सक्कारियों को निरंतर करते रहना ही धर्म है। धर्म की प्रगिति धर्म की उत्पति प्रकर आत्मुत्याग से ही होती है। अपने लिए कुछ मी बच चाहो। अपने लिए कुछ भी नहीं चाहने का नहीं करने का मतलब है कि आप निस्वार्त भाव से काम कर रहे हो। सब दूसरों के लिए करो तो आप धार्मिक हो जाओगे तो बच्चों इसके साथ ही यह चैप्टर खत्म होता है जिसका नाम था सच्चा धर्म तो मैं आपसे एक बार फिर से याद दिलाओंगा कि happy learning with new age coaching इसलिए new age coaching चैनल को like करो, share करो, subscribe करो